दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि जो हमारे घरों में, फैक्ट्रियों में, चक्कियों में या शॉप्स में जो सिंगल फेज़ की मोटर लगी होती है, चाहे वो कोई भी मोटर हो, एक HP की, दो HP की, आधा HP की, पाँच HP की, सिंगल फेज़ की कोई भी मोटर हो दोस्तों, उसका हम करंट कैसे निकाल सकते हैं। वैसे तो दोस्तों जब भी हम नई मोटर मार्केट से ख़रीदते हैं उसकी डाटा प्लेट पर उसका करंट दोस्तों लिखा रहता है, लेकिन कई बार क्या होता है, हम शॉप्स के लिए या फिर फैक्ट्रियों के लिए कोई पुरानी मोटर खरीदते हैं तो उस पर क्या होता है कि करंट नहीं लिखा रहता, उसकी डाटा प्लेट से उसका करंट दोस्तों मिट जाता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है दोस्तों, उस मोटर का करंट फाइंड करना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि जब तक हम उस मोटर का करंट फाइंड नहीं करेंगे, उस मोटर का करंट नहीं निकालेंगे, तब तक हम उस मोटर पर एमसीबी या वायर का सिलेक्शन नहीं कर सकते, क्योंकि उस मोटर को चलाने के लिए हमें उस पर वायर भी लगानी पड़ेगी और एमसीबी भी लगानी पड़ेगी। जब तक हम उस मोटर का करंट नहीं निकाल लेते तब तक हम उस मोटर पर वायर या एमसीबी का इंस्टॉलेशन नहीं कर सकते। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम किसी भी Single Phase Motor का करंट निकालना सीखेंगे। तो आइए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जब भी आपने मार्केट से कोई भी मोटर परचेज की होगी तो उस पर दोस्तों आपने देखा होगा तो उस मोटर की रेटिंग वहाँ पे दो टाइप से दी रहती है। या तो दोस्तों उस पर लिखा होगा HP या दोस्तों उस पर लिखा होगा KW। हमारी मोटर की पावर दोस्तों HP या KW दोनों में से किसी में भी हो सकती है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम हमारी मोटर का करंट HP और KW दोनों ही वैल्यू से निकालना सीखेंगे। चाहे हमारी मोटर की पावर की वैल्यू हमें HP में दी हो, चाहे हमें हमारी मोटर की पावर की वैल्यू KW में दी हो, हम दोनों ही वैल्यू से हमारी मोटर का करंट निकालेंगे। दोस्तों हमारे पास यहाँ पे एक 3.7 किलोवाट की मोटर है। इसे हम दोस्तों HP में कन्वर्ट करते हैं तो हम इसे 5 HP की मोटर भी बोल सकते हैं। तो हम 5 HP की मोटर का या फिर 3.7 किलोवाट की मोटर का करंट निकालना सीख लेते हैं। करंट निकालने से पहले दोस्तों हमें इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए कि करंट निकालने का हमारा फॉर्मूला क्या होता है। दोस्तों जो करंट निकालने का हमारा फॉर्मूला होता है वह होता है I is equal to P upon V into P F. P F हम पावर फैक्टर को बोलते हैं या इसे हम कोस फाई भी कह सकते हैं। दोस्तों ये जो पावर यहाँ पे दी है मैंने आपको पहले ही बता दिया है, पावर दोस्तों हमारी मोटर की या तो KW में होगी या फिर HP में, दोनों में दी रहती है। जब हम हमारी मोटर का करंट निकालते हैं KW से तो हम उसे वाट में कन्वर्ट करेंगे, या फिर हम HP से निकालते हैं तब भी हम उसे पहले वाट में कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद हम हमारी मोटर का करंट निकालेंगे। दोस्तों ये जो हमारी मोटर हमें 5 HP की दी रहती है, इसके हमें कुछ पैरामीटर्स की ज़रूरत होती है जो कि हमें मोटर की डाटा प्लेट पे दिया रहता है। अगर नहीं भी दिया रहता तो मैं आपको बता देता हूँ वो कैसे फाइंड करना है। दोस्तों सबसे पहला है दोस्तों पावर। हमारी मोटर की पावर हमें या तो KW में दी रहती है या फिर HP में दी रहती है। दूसरा होता है दोस्तों वोल्टेज। अगर हम सिंगल फेज की मोटर के लिए निकाल रहे हैं तो वहाँ पे हमें 220 वोल्ट कंसीडर कर लेनी है या फिर हमें ये मोटर की डाटा प्लेट पर दिया रहता है। दूसरा है दोस्तों पावर फैक्टर। पावर फैक्टर क्या होता है दोस्तों?
पावर फैक्टर हमें हमारी मोटर का, अगर हमारी मोटर पे डाटा प्लेट पे दिया है तो ठीक है दोस्तों, हम वो ले लेंगे, अगर नहीं दिया रहता तो हमें कंसीडर कर लेना है दोस्तों 0.8 हमें पावर फैक्टर वहाँ पे कंसीडर करना है दोस्तों। तो हम सिंगल फेज की मोटर के लिए 0.8 पावर फैक्टर कंसीडर कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम हमारी मोटर के लिए करंट निकाल लेते हैं। हम दोस्तों KW में और HP में दोनों ही तरीके से हम हमारी मोटर का करंट निकाल लेते हैं। दोनों के लिए दोस्तों हमारा जो करंट निकालने का फॉर्मूला है सेम रहेगा और हमारी ये जो पावर फैक्टर और वोल्टेज है ये मोटर के लिए दोस्तों सेम ही रहेगी। तो HP के लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, I is equal to HP कितना है दोस्तों हमारी मोटर का 5, ठीक है दोस्तों, और वोल्टेज कितनी है 220 इंटू पावर फैक्टर कितना है 0.8। मैंने आपको दोस्तों पहले ही बता दिया था हम 5 HP को वाट में चेंज करेंगे और एक HP में कितने वाट होते हैं, 746 वाट होते हैं। दोस्तों मैं आपको एक बात ज़रूर बता देता हूँ, ये दोस्तों आपको हमेशा ध्यान रखना है कि एक HP में 746 वाट होते हैं और एक किलोवाट में 1000 वाट होते हैं। ये दोस्तों आपको Single Phase Motor का या थ्री फेज मोटर का कभी भी आपको करंट निकालना है तो इस बात को दोस्तों आपको ज़रूर ध्यान रखना है। किलोवाट में देख लेते हैं, किलोवाट में करंट निकालने के लिए क्या करना हो दोस्तों, हमें यहाँ पे पावर हमारी वाट में लिखनी होगी। वाट में लिखने के लिए हम क्या करेंगे, 3.7 इंटू एक हज़ार, ये मैंने आपको यहाँ पे बताया है एक किलोवाट में 1000 वाट होते हैं, अपॉन वोल्टेज कितनी है हमारी 220 इंटू पावर फैक्टर कितना है 0.8। जब इन्हें मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारी वैल्यू आती है दोस्तों 3700 और इस नीचे की वैल्यू को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारी वैल्यू आती है 176। ये हम यहाँ पे आई यानी कि करंट निकाल रहे हैं, ठीक है दोस्तों। जब हम इन्हें आपस में डिवाइड करते हैं तो दोस्तों हमारी वैल्यू आती है I is equal to इक्कीस पॉइंट जीरो दो एम्पेयर। पावर को जब हम किलोवाट में लेते हैं तो हमारा करंट कितना आता है 3.7 किलोवाट की मोटर का 21.02 एम्पेयर। अब हम HP में निकाल लेते हैं, HP में कोई डिफरेंस आता है या सेम करंट निकलता है, आइए वो भी चेक कर लेते हैं। I is equal to 5 को जब हम 740 से मल्टीप्लाई करते हैं तो दोस्तों हमारी वैल्यू आती है 3730, ठीक है दोस्तों। और वोल्टेज है हमारी 220 और पावर फैक्टर 0.8। जब हम इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम आएगा दोस्तों, हमारा ये दोस्तों आएगा 176। जब इन्हें आपस में डिवाइड करते हैं तो दोस्तों हमारी करंट की वैल्यू कितनी आती है, करंट की वैल्यू दोस्तों हमारी आती है इक्कीस पॉइंट एक नौ एम्पेयर। देखा दोस्तों आपने, जब हमारी Single Phase Motor का करंट चाहे HP में निकालें चाहे किलोवाट में निकालें दोस्तों हमारा मोटर का करंट लगभग सेम ही रहता है। दोस्तों आपको जिस प्रकार आसान लगे आप उस प्रकार अपनी मोटर का करंट निकाल सकते हैं, चाहे HP में निकाल सकते हैं चाहे किलोवाट में भी निकाल सकते हैं।
दोस्तों किसी भी मोटर का करंट निकालना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि जब तक हमें उस मोटर का करंट नहीं पता होगा तब तक हम उस मोटर की फिटिंग या इंस्टॉलेशन नहीं कर सकते। मान लीजिए दोस्तों हमारे पास कोई मोटर है, हमें उसका करंट नहीं पता और मान लीजिए उस पर हम पतली वायर लगा देते हैं तो उसमें हमारी मोटर और वायर दोनों के जलने का खतरा बना रहता है। इसीलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमारी मोटर के करंट को फाइंड करते हैं, या फिर अगर उस डाटा प्लेट पर करंट लिखा है तो उसके अकॉर्डिंग हम उस मोटर पे वायर और एमसीबी का सिलेक्शन करते हैं। उसके बाद हम हमारी मोटर को रन करवा सकते हैं, वो दोस्तों हमारे लिए सेफ रहता है। तो दोस्तों इस प्रकार आप अपनी किसी भी मोटर का करंट आसानी से निकाल सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूं आपको आज की हमारी यह वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक पर वीडियो लाता रहता हूं। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।